सो फाइनली फ्रेंड आप देख सकते हैं हम जो सूरत के अल्थान में स्थित है, जिसको althan garden के नाम से जाना जाता है, उसमें एंट्री कर चुके हैं। स्टार्टिंग में आज जब एंट्री करेंगे सबसे पहले आपको लेफ़्ट साइड एक रोड दिखेगा और राइट साइड दिखेगा। ये देख सकते हैं ये एक तालाब है और यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरी गार्डन है, रोड है, इस पर लोग रनिंग करते हैं। देख सकते हैं काफ़ी गोलाई में घुमा हुआ है और अगल बगल काफ़ी हरियाली भी है। मतलब अगर आपको एक प्राकृतिक दृश्य का मज़ा लेना है तो आप यहाँ भी आ सकते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों तालाब है, इसमें पहले बोट मतलब नाव चलते थे, लेकिन अब नहीं चल रहा है। कोविड नाइन्टीन को देखते हुए बहुत जल्द चालू हो जाएगा यहाँ भी, मुझे ऐसा लग रहा है। बट दोस्तों मज़ा कुछ अलग ही है सुबह सुबह यहाँ पे रनिंग करने का, चारों तरफ शुद्ध हवा और प्राकृतिक दृश्य का मज़ा भी देखने को मिलेगा आपको। देख सकते हैं सामने साफ़ सफाई करने वाले लोग भी हमें दिख रहे हैं, ये देख लीजिए। और यहाँ पर दोस्तों अगल बगल टेबल टेबल भी रखी हुई है, अगर किसी को बैठना हुआ तो बैठ भी सकते हैं। ये देख सकते हैं इस तरफ जब और, और आगे की तरफ बीच में आएंगे तो एक रास्ता लेफ्ट की तरफ जाएगा, एक सीधा जाएगा। फिलहाल में आज हम दिखाते हैं बीच में जो काफ़ी स्पेस दिया हुआ है, सामने एक तरफ वॉशरूम भी था। ये देख सकते हैं बीच में काफ़ी स्पेस दिया हुआ है, मतलब अगर किसी को कोई गेमिंग वगैरह करना हो तो यहाँ पे इजीली तरीके से वो गेमिंग कर सकता है। और बीच में उन्होंने ऐसा बना के रखा हुआ है कि अगर आपको विश्राम करना हो, आराम करना हो, धूप वगैरह लग रही है, बारिश के समय आप आ रहे हैं तो हाँ बीच में रुक भी सकते हैं। अब इसके बाद सीधा ही हम आगे जा रहे हैं, आगे आपको दिखाएंगे जो बोट वगैरह रहते थे उसकी एंट्री गेट कहाँ से देख सकते हैं, बीच का लोकेशन कुछ इस तरह है। हालांकि पहले से बहुत चेंज कर, ये देख सकते हैं दोस्तों जो बोट है उसकी कुछ एंट्री है। यहाँ आप देख सकते हैं पेंडल बोट पच्चीस रुपये, पंद्रह रुपये, पंद्रह रुपये, मतलब सबके बजट में आता था, लेकिन फ़िलहाल में भी कोविड नाइन्टीन की वजह से बंद किया गया है। बट बहुत जल्द मुझे लगता है चालू हो जाएगा, तो फिर से इसकी आनंद वो यात्री उठा सकते हैं, मतलब पब्लिक उठा सकती है फिर से। फिर उसके बाद हम फ्रंट की तरफ जा रहे हैं, देख सकते हैं सामने एक डायनासोर का उन्होंने इमेज बनाया हुआ था, या बोल सकते हैं इसको बना के उन्होंने रखा हुआ था। ये टेबल वगैरह रखा हुआ जिसमें एसएमसी मेंशन है, मतलब ये सूरत म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के थ्रू चलता है। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा एक बार ज़रूर आए। देख सकते हैं डायनासोर और डिवाइडर उन्होंने बना दिया, क्योंकि एक बार किसी बंदे ने इसका हाथ और पीछे का पोच तोड़ दिया था, इसकी वजह से। ये बीच में देख सकते हैं दोस्तों, सामने आप देख रहे हैं ना, वहाँ झूला वगैरह लगा हुआ है जो बच्चों के लिए है, बड़ों के लिए भी झूला तो बड़े बच्चे भी झूल सकते हैं, बट मेरे हिसाब से छोटे बच्चे के लिए ज़्यादा सही। ये सुबह के टाइम अगर आप आते जिम वगैरह करते उसके लिए थोड़ी कसरत वाली मशीनें यहाँ पे उन्होंने रख दी है, ठीक है, बस सर्विस काफ़ी ख़राब है, मतलब ये मुझे स्थिति नहीं सही लग रही है। थोड़ा और नज़दीक से अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो आप देखेंगे सब उसी टाइप से है। ये देख सकते हैं डायनासोर, डायनासोर का ये फ्रंट है, मैं फ्रंट आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। ये देख लीजिए फ्रंट है।
हाथ वगैरह लोग इसके तोड़ दिए, इसकी वजह से सेफ्टी यहाँ पे कर दी गई है। और ये देख सकते हो एक साइड मेरे हिसाब से ईगल बना हुआ है यहाँ पे बीचों बीच। मुझे लगता है ये स्टील मटेरियल का उन्होंने बनाया हुआ है। अब ये फ्रंट में दोस्तों आप जो देख रहे हैं ना, एक तालाब है, तालाब के ऊपर पुल बनाया गया है। पहले ये लकड़ी का पुल था, लेकिन अभी इन्होंने एकदम मजबूत बना दिया हुआ है और थोड़ा लुकिंग भाई भी इन्होंने अच्छा दे दिया है। ये रास्ता उस तरफ जाता है, ये देख लीजिए। ठीक है, फ़ोटो वगैरह मैं देखता हूँ काफ़ी लोग यहाँ पे खिंचवाते हैं। हालांकि गेट में मेंशन है कि फ़ोटो खिंचवाएं इससे पहले किसी से संपर्क करें, परमिशन लें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। आप यहाँ पे फ़ोटो खिंचवा सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। तालाब है, पानी इसलिए भी नहीं है, नहीं तो पहले पानी रहता था, बोट भी चलते थे, यहाँ तक कि मछलियाँ भी देखने को मिलती हैं। जैसे आपने बीच में देखा था, ऐसे यहाँ भी एक बनाया गया। ये देख सकते हैं दोस्तों एग्जिट गेट है, ये देख लीजिए। मुलाकात बदर आभार। तो वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं।